बिग बॉस 13 की कंटेस्टेंट rashmi desai इन दिनों काफी सुर्खियों में बनी हुई हैं। इस टीवी शो में जहां अपनी बोल्ड पर्सनालिटी से rashmi desai ने एक बार फिर से अपने फैंस के दिलों पर राज कर लिया है, तो अब वहीं वो घर से बाहर आने के बाद जमकर पार्टियां, इंटरव्यूज और काम के सिलसिले में बिजी हैं। हाल ही में एक्ट्रेस ने एक इंटरव्यू में खुद से जुड़ी एक चौंकाने वाली घटना के बारे में बताया है, जिसे सुनकर आप भी चौंक जाएंगे। जी हाँ, ये तो अब सभी जानते हैं कि आज rashmi desai जिस मुकाम पर हैं, वहां पहुंचने के लिए उन्होंने बहुत पापड़ बेले हैं। वो उन कलाकारों में से हैं जो अपने दम पर आगे बढ़ी हैं और खूब नाम कमाया है। लेकिन ग्लैमर वर्ल्ड की चमक धमक के पीछे कुछ ऐसी कहानियां होती हैं जो इस दुनिया की खूबसूरती पर काला दाग लगा देती है। ऐसे ही एक धब्बे का नाम है casting couch, जिससे कई एक्टर एक्ट्रेस गुजर चुके हैं। वहीं कई एक्टर एक्ट्रेस बनने से पहले ही दम तोड़ लेते हैं। हाल ही में एक इंटरव्यू में rashmi desai ने भी ऐसी ही घिनौनी सच के बारे में बताया, जिसे सुनकर उनके फैंस को उन पर एक बार फिर प्राउड फील होगा। दरअसल एक्ट्रेस ने बताया कि वो 13 साल पहले एक ऐसी घटना यानी कि casting couch जैसी घिनौनी चीजों से गुजर चुकी हैं, लेकिन उन्होंने हिम्मत से इस दौर का सामना किया था। आगे उन्होंने बताया कि वो उस वक्त सिर्फ 16 साल की थी। उतरन स्टार ने कहा कि उसका नाम Sooraj था, उन्हें नहीं पता कि वो अब इस वक्त कहां पर है। उसने उनसे स्टैटिस्टिक के बारे में पूछा और उस वक्त उन्हें यानी rashmi desai को नहीं पता था कि इसका क्या मतलब होता है। उन्होंने उसे कहा कि नहीं पता। स्टैटिस्टिक का मतलब बॉडी के फिगर के बारे में पूछ रहा था। वो उनकी जिंदगी में पहला इंसान था जिसने रश्मि को असॉल्ट करने की कोशिश की थी। रश्मि, हम सबको आपकी बेबाक अंदाज इसलिए तो पसंद है क्योंकि आप हर बातों को खुलकर शेयर करती हैं। इस पर आप सबका क्या कहना है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं।